T20 world cup 2022 का पहला सेमीफाइनल मुकाबला आज हमें देखने को मिला था न्यूजीलैंड और पाकिस्तान की टीमों के बीच में, और इस मुकाबले में पाकिस्तान की टीम ने न्यूजीलैंड को हराकर 13 साल बाद T20 world cup के फाइनल में जगह बना ली है। और इसके साथ ही अब भारत और पाकिस्तान की टीमों के बीच में फाइनल मुकाबला कंफर्म हो चुका है। तो इस बारे में पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप लोग भारत की टीम के बड़े फैंस हैं और चाहते हैं कि भारत की टीम T20 world cup 2022 का फाइनल जीते तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड की टीमों के बीच में पहला सेमीफाइनल मुकाबला हमें आज देखने को मिला था और इस मुकाबले में न्यूजीलैंड की टीम ने एक टफ दिख रही बल्लेबाजी पिच के ऊपर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया था और 20 ओवर में न्यूजीलैंड की टीम ने 4 विकेट के नुकसान पर एक सौ बावन रन बनाए, जिसमें न्यूजीलैंड की साइड से केन विलियमसन ने बयालीस गेंद पर छियालीस रन की पारी खेली तो डैरल मिचेल ने पैंतीस गेंद पर तिरपन रन की पारी खेली, जिसके जवाब में एक सौ तिरपन रन के लक्ष्य का पीछा करने उतरी पाकिस्तान की टीम ने अपनी शानदार ओपनिंग डिपार्टमेंट के दम पर इस मुकाबले को सात विकेट से पांच गेंदें शेष रहते हुए जीत लिया। पाकिस्तान की साइड से मोहम्मद रिजवान ने तैंतालीस गेंदों पर सत्तावन रन की पारी खेली तो बाबर आजम ने बयालीस गेंद पर तिरपन रन बनाए। इससे ये बात कंफर्म हो गई कि पाकिस्तान की टीम फाइनल में जा चुकी है और अब भारत इंग्लैंड के बीच में होने वाले मुकाबले के विनर से पाकिस्तान की टीम खेलेगी। जिस तरीके से पाकिस्तान की टीम फॉर्म में आ चुकी है, इसके साथ ही इनकी जो एक दो दिक्कतें थी यानी कि ओपनर्स इनके बिल्कुल भी नहीं चल पा रहे थे, वो भी अब सॉल्व होते हुए नजर आ रही है। तो ऐसे में अगर भारत की टीम फाइनल में पहुंच भी जाती है तो भी काफी ज्यादा टफ चैलेंज हमें देखने को मिलेगा। कमेंट करके आप लोग बताइए आपके हिसाब से कौन सी टीम खेलेगी पाकिस्तान से फाइनल। इसके साथ ही वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को जरूर कीजिए सब्सक्राइब।